हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। कैसे आप सब? मैं आशा करता हूँ आप सभी ठीक होंगे। अभी कोरोना का चल रहा है थोड़ा ज़ोर, ओमिक्रॉन। तो आशा करता हूँ आप सभी अभी करता सकुशल होंगे। और अगर कोरोना आगे बढ़ता है तो आपको अधिक से अधिक ऐप का यूज़ करना पड़ेगा पॉलिसियाँ बनाने के लिए, जैसे कि पिछले कोरोना के लॉकडाउन में भी अधिकतर ऑनलाइन ऐप का इस्तेमाल हुआ था। तो इसलिए मैं आज लेकर आया हूँ UB PORTAL पे passanger carrying vehicle की इंश्योरेंस कैसे बनाते हैं। और मैंने जब पिछली वीडियो बनाई थी उसमें मैंने कहा भी था कि मैं एक एक करके सभी पॉलिसियों के बारे में लेके आऊँगा। तो आज मैं लेकर आया हूँ passanger carrying vehicle की पॉलिसी हम कैसे बनाएंगे UB PORTAL पर। तो आइए चलते हैं, ऐसे हम पोर्टल खोल लेते हैं। आपके पास आईडी पासवर्ड होगा, उससे अपना पोर्टल खोल लीजिएगा। और खोल कर जैसे ये पेज मेरे सामने खुला हुआ है, इसी तरीके से आपके सामने पेज खुलेगा। और इसमें <clears throat> ये बस का लोगो दिखा रखा है और उसके आगे लिखा है passanger carrying vehicle. इस पे हमें क्लिक करना है। इसमें हमारे पास किस किस चीज़ की बीमा बना सकते हैं इसमें, तो इसमें बीमा सबसे पहले तो है कि आप नई और पुरानी, सभी के अंदर नई और पुरानी दोनों का ऑप्शन आता है, न्यू और रिन्यूअल। रिन्यूअल है तो जैसे पिछली बीमा है या ख़त्म हो गई और दोबारा सेकंड बीमा बन रही है, थर्ड बन रही है, फोर्थ बन रही है, तो वो रिन्यूअल में लेते हैं। और न्यू के लिए जो बिल्कुल न्यू शोरूम से जो परचेज की जा रही है उसकी बीमा बनानी है तो वो न्यू पे लेते हैं। ये तो आपको पता ही होगा, आप टू व्हीलर और प्राइवेट कार की बना रहे हैं तो। तो अभी हम रिन्यूअल में देख लेते हैं। तो passanger carrying vehicle में बेसिकली बनती किस किस चीज़ की है बीमा, इसके अंदर वो बनती है चाहे तीन पहिया हो, दो पहिया हो या चार पहिया हो, जिसके अंदर सवारियाँ बैठाई जाती हैं और जो और सवारियों से बैठाने का किराया वसूल किया जाता है, उसको passanger carrying vehicle में काउंट किया जाता है। और अगर चार पहिया है, तीन पहिया है, और अगर उनमें सवारियाँ बैठा के वो उनको पर्सनल यूज़ में लें और उनसे कोई किराया वसूल नहीं करें उनमें बैठा कर, तो उनको पर्सनल यूज़ के लिए बोल देते हैं। लेकिन यहाँ क्या है कि उनसे किराया लिया जा रहा है सवारियों से, तो वो पर्सनल यूज़ में नहीं होंगी। तो ऐसी गाड़ियों को हम passanger carrying vehicle में लेंगे। अब passanger carrying vehicle में three wheeler, auto taxi, four wheeler taxi, two wheeler जो मोटरसाइकिल चलती हैं, जो आजकल ओला कैब में चलती हैं, ये टू व्हीलर कमर्शियल और फोर व्हीलर बस या चार पहिया या चार पहिया से ज़्यादा के कोई भी व्हीकल जिसमें सवारियाँ बैठाई जाती हैं, जैसे बस है। तो जैसे ही हम इसमें क्लास ऑफ़ व्हीकल को सेलेक्ट करते हैं तो इसमें आता है सबसे पहले थ्री व्हीलर कैरिंग कैपेसिटी और जो आगे सिंबल दे रखा है less than equal to six मतलब छः या छः से कम सवारियाँ बैठेगी तीन पहिए में, जिसके तीन पहिए का हो, थ्री व्हीलर ऑटो बोलते हैं जिसको, वो लेकिन उसकी सवारियों की लिमिट छः सीट तक ही है। तो हम ये पहले वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे उसमें। और अगर वो थ्री व्हीलर है और उसमें ग्रेटर देन सेवेंटी सत्रह से ज़्यादा सवारियाँ बैठती है तो ये नीचे से थर्ड दे रखा है और ऊपर से फोर्थ ऑप्शन, तो इसको हम सेलेक्ट करेंगे। और अगर हमारे पास थ्री व्हीलर है, छः सवारी से ज़्यादा है और सत्रह से कम है, तो जो नीचे से सेकंड है इसको यूज़ करेंगे। तो इसमें सवारियों पे डिपेंड करता है कि आरसी के अंदर कितनी सवारी दी गई है। आप इसके लिए आरसी में ज़रूर देखें, क्योंकि सवारियों के अनुसार ही passenger carrying vehicle में प्रीमियम लगता है। थर्ड पार्टी और पैकेज दोनों में फ़र्क पड़ेगा। पैकेज में हालाँकि आईडीवी का फ़र्क पड़ता है, लेकिन थर्ड पार्टी के जो रेट्स होते हैं वो पूरी तरीके से सवारी पे डिपेंड करते हैं। तो इसलिए आपको सवारी उसी कैटेगरी में लेनी है जिस जिस हिसाब से आरसी के अंदर दी गई है। तो अगर वो फोर व्हीलर है, ऑटो टैक्सी है, जैसे पाँच सीटर गाड़ी है कोई या चार सीटर गाड़ी है और वो टैक्सी में चलती है, तो वो फोर व्हीलर जो इसमें जो सेकंड और थर्ड में जो ऑप्शन दिए गए हैं, four to ten wheel carrying capacity, तो सेकंड में दिया गया है less than equal to six और फोर्थ में दिया गया ग्रेटर देन सिक्स। अगर छः सीट से कम सवारियाँ अगर आरसी में दी गई है तो ये सेकंड वाला ऑप्शन जो है इसको चूज़ करना है। और अगर हमारे पास बस है तो बस के अंदर तो छः सीट तो उतनी छः से ज़्यादा सीट के लिए होती है, तो उसमें हमें ये थर्ड नंबर वाला ऑप्शन जो है इसको सेलेक्ट करना है। तो इस तरीके से ये मेन चीज़ होती है इसमें कि हमें कौन सा लेना है।
तो अभी अगर मान लीजिए हम बस की बनाएँ तो बस के लिए हमें ये ऑप्शन लेना है और यहाँ पे हमें गाड़ी नंबर डालने हैं। तो हम गाड़ी नंबर आर जे से डालते हैं, जयपुर के चौदह डाल देते हैं। और वैसे तो राजस्थान में फिक्स कोडिंग होती है व्हीकल के क्लास ऑफ व्हीकल के अनुसार, लेकिन फिर भी हम यहाँ पर ऐसे ही कोई भी या तो जैसे पर्सनल passanger carrying में पी और पहला ऑप्शन होता है इसमें, और सेकंड में ए बी सी डी आगे बढ़ता रहता है, लेकिन अपन यहाँ हम मैं यहाँ पर कुछ भी डाल देता हूँ। और आगे ये नंबर सेकंड बार भी सेम वही डालना है। अब इसके बाद आता है कि चेक बॉक्स स्कूल बस का, अगर वो बस है या ऑटो टैक्सी है या थ्री व्हीलर ऑटो है, जो भी हम ऊपर सेलेक्ट कर रहे थे उनमें से कोई भी आप सेलेक्ट करते हैं, लेकिन वो स्कूल के अंदर चलते हैं, उनकी आरसी जो है वो स्कूल के नाम से रजिस्टर्ड है, तो हम इस चेक बॉक्स को हम टिक करेंगे तो इसमें स्कूल का जो प्रीमियम है वो कम लगता है। लेकिन अगर वो स्कूल के पर्पज़ ही नहीं है, जनरल रोड पे चलती है, तो हम इस पर सेलेक्ट नहीं करेंगे, जैसा है इसको वैसा ही छोड़ देंगे। अब इसके बाद आता है मेक। मेक में मान लीजिए हम टाटा या अशोक लीलैंड जिसकी भी बस हो, तो इस तरीके से कोई भी एक सेलेक्ट कर लेते हैं, क्योंकि मैं आप मेरा मेन पर्पज़ है आप लोगों को इसके बारे में समझाना। पिन कोड है तो कोई भी एक पिन कोड दे देते हैं, या ये आप आरसी में देख लेना, आरसी के अंदर लिखा हुआ मिलेगा आपको पिन कोड। रजिस्ट्रेशन या अथवा परचेज डेट जो भी हमारे पास है, रजिस्ट्रेशन किया तो रजिस्ट्रेशन या परचेज किया तो परचेज, दोनों डेट का ऑप्शन दिया गया है। मान लीजिए 2016 मॉडल है हमारे पास और एक मार्च का रजिस्ट्रेशन है या एक मार्च 2016 की परचेज है, तो हम ये ले लेते हैं। अब आता है I don't have previous policy. अगर हमारे पास प्रीवियस पॉलिसी नहीं है तो हम इस पर सेलेक्ट करेंगे, तो अब ये सब हाइड हो जाएंगे और हम इनको किसी को भी फिल नहीं कर पाएंगे। और सीधा हम शो थर्ड पार्टी प्रीमियम पे जाएंगे और थर्ड पार्टी बीमा बना देंगे। अगर हमें पैकेज बनानी है तो उसके लिए, और पिछली बीमा नहीं है तो हमें उसके लिए प्री इंस्पेक्शन करना पड़ेगा। प्री इंस्पेक्शन के लिए UB portal का एक प्री इंस्पेक्शन के लिए एक अलग से पोर्टल है जिसकी आईडी पासवर्ड आपके पास होंगे, आप उसका उपयोग करिए। और अगर कोई ऐसा एजेंट्स अभी कोई नए बने हैं जिनको उसका उपयोग नहीं आता है तो मुझे कमेंट्स में बताइएगा, मैं उसके लिए अलग से आपको एक वीडियो उपलब्ध करा दूंगा।
तो अगर हमारे पास पीछे अभी हम इसको जनरली मान के चलते हैं कि हमारे पास पिछली बीमा है तो इसमें ऑप्शन आता है प्रीवियस पॉलिसी पैकेज का एक चेक बॉक्स, एक टीपी का एक चेक बॉक्स है। अगर हमारे पास पिछली बीमा पैकेज है तो पैकेज पे करेंगे, थर्ड पार्टी है तो थर्ड पार्टी वाला जो ये सेकंड वाला चेक बॉक्स है इस पर क्लिक करेंगे। तो हम पैकेज पे क्लिक करते हैं और ये एक्सपायरी डेट मांगेगा, तो हम कोई भी एक एक्सपायरी डेट डाल डाल देते हैं। अब उसमें आता है क्लेम इन प्रीवियस पॉलिसी। अगर कोई पिछली पॉलिसी हमारे पास अगले जो गाड़ी है उसकी जो चल रही है पिछली पॉलिसी, उसके ऊपर अगर उसने कोई क्लेम व्लेम लिया है तो हम उससे पहले कंफर्म करेंगे कि आपने क्लेम तो लिया हुआ तो नहीं है। आप ये बिल्कुल भी मान के ना चलिएगा कि पोर्टल ले रहा है तो हम इसमें दे रहे हैं, क्योंकि पोर्टल को कुछ नहीं पता है, पोर्टल को वो पता है जो आप इसको बताएंगे। तो इसलिए ये मत सोच के चलिएगा कि पोर्टल लिया और हमने दे दिया, ऐसी गलती नहीं करिएगा, क्योंकि इसके अंदर लास्ट में आपको टर्म एंड कंडीशन जो हैं वो उसके चेक बॉक्स हैं, उस पर आप क्लिक करते हैं। इसका मतलब है कि आपने सारी चीज़ें सही भरी हैं। अगर गलत भरते हैं तो उसके लिए लायबल आप होंगे। तो इसलिए आप इसमें सभी सही जानकारियाँ भरें। क्लेम की जानकारी आप एजेंट हैं, आपको नहीं पता है, आप कस्टमर से पूछिए कि आपने पहले कोई क्लेम लिया है पिछली पॉलिसी पर या नहीं लिया है। नहीं लिया है तो उससे अगला स्लैब आप एनसीबी देंगे इसमें। लेकिन अगला स्लैब कैसे देंगे, मान लीजिए पिछली बीमा के अंदर जीरो है तो यहाँ पे आप नो रखिए और कोई क्लेम नहीं लिया है तो यहाँ जीरो रखिए। मान लीजिए पिछली बीमा के अंदर 20 परसेंट एन चल रही थी तो यहाँ पर आप 20 परसेंट पर सेलेक्ट कर देंगे, ये अब और अगला स्लैब ऑटोमेटिक ले लेगा। ऐसा नहीं करना कि आपको पिछले बीमा के अंदर एन सी बी बीस दे रखी है तो आप यहाँ पर इसको पढ़े ही ना कि इसमें क्या लिखा है, लास्ट यहाँ लिखा है लास्ट ईयर एनसीबी, और आप उससे अगला स्लैब उठा के यहाँ पे सीधा पच्चीस डाल दो कि बीस तो उसमें दिया हुआ है, हम यहाँ पच्चीस ले लेते हैं। ऐसा नहीं करना है। लास्ट ईयर का मतलब आपको लास्ट ईयर लास्ट पॉलिसी जो आपकी ये हमने अभी ऊपर डेट डाली सत्रह जनवरी 2022, मतलब सत्रह जनवरी 2022 को जो पॉलिसी एक्सपायर हो रही है उस पॉलिसी के अंदर एनसीबी जो दी गई है जीरो दी है तो जीरो डालना है, बीस दी हुई है तो बीस डालना है, पच्चीस दी हुई है तो पच्चीस डालना है, पैंतीस दी है तो पैंतीस डालना है, पचास दी हुई है तो पचास डालना है। अगर वो व्हीकल ट्रांसफ़र किया हुआ है पिछली बीमा में <coughs> के बीच के दौरान तो हमें इस पर चेक बॉक्स पे क्लिक करना है।
अब ये ऑटोमेटिक जैसे ही हम आगे पैकेज पॉलिसी में जाएंगे, ये इसमें एनसीबी नहीं अलाउ करेगा। लेकिन अगर हमें एनसीबी देनी है तो इस चेक बॉक्स पे नहीं करना है, नाम ट्रांसफ़र नहीं है, एनसीबी हमें देनी है, क्लेम है नहीं, तो हम इसमें जो पिछली बीमा है उसके अनुसार यहाँ पे एनसीबी दे देंगे और सो पैकेज प्रीमियम पर <clears throat> क्लिक करेंगे। तो अभी हमने यहाँ पर कोई गाड़ी के नंबर हैं जो शायद अभी जी ऊपर वाले में जी आर लिख दिए थे, तो यहाँ भी हम जी आर लिख देते हैं और शो पैकेज प्रीमियम पे क्लिक करेंगे। तो जैसे ही शो पैकेज प्रीमियम पे क्लिक करते हैं, हमारे पास सेकंड पेज ये खुल के आता है। यहाँ आईडी मांगता है हमें, पिछली बीमा के अनुसार उसकी आईडीवी जनरली लोग दस परसेंट घटा के करते हैं, जबकि वास्तविक में आईडीवी होती है कि उसने जो परचेज की थी गाड़ी, उस बिल से ईयर वाइज जो परसेंटेज है फिक्स, उस परसेंटेज के अनुसार उसकी आईडीवी को घटाया जाए तो सही आईडीवी तभी निकल के आती है। लेकिन जैसा कि मैंने लोगों से फीडबैक मिला है, जानकारी मिली है, लोग जनरली करते क्या हैं कि कोई गाड़ी थी पाँच लाख में दो हज़ार दस में ख़रीदी थी और आज वही मॉडल की गाड़ी दो हज़ार बीस बाईस में ख़रीदेगा, वो रेट बढ़ते बढ़ते उसकी पाँच लाख की गाड़ी के आज दस लाख रुपए में वही गाड़ी दस लाख में आने लग गई है। तो वो क्या है कि आज की डेट के अनुसार उसकी कीमत डालता है कि भाई आज दस लाख की आ रही है, दस साल पुरानी हो गई, हम इसके अंदर साठ सत्तर परसेंट घटा के लिख देते हैं। अब वो साठ सत्तर परसेंट के अंदर भी वो चार पाँच लाख रुपए की गाड़ी बच गई, उसने पाँच लाख की खरीदी थी और आईडीवी आज भी दस साल बाद भी हम चार लाख करें, वो बिल्कुल गलत है, वो ऐसा नहीं करना। गाड़ी की आईडीवी जब वो गाड़ी खरीदी गई थी उस टाइम जो उसकी परचेज वैल्यू थी उसी के अनुसार डेप्रिसिएशन लगता है। क्योंकि आज जो गाड़ी आ रही है उसमें काफ़ी टेक्नोलॉजी चेंज हो चुकी है, उन टेक्नोलॉजियों के कारण उसकी गाड़ी की कीमत बढ़ गई है। पहले उन गाड़ियों में टेक्नोलॉजी नहीं थी तो इसलिए उनके रेट कम थे, कुछ महंगाई के अनुसार रेट बढ़ गए हैं, तो काफ़ी चीज़ें डिपेंड करती हैं। तो आपको उस ईयर के अनुसार, उस ईयर में उस गाड़ी की परचेज वैल्यू क्या थी उसके अनुसार डेप्रिसिएशन लगा के ही आईडीवी यहाँ पे कैलकुलेट करनी है। तो मान लीजिए हम एक बस की दस लाख आईडीवी ले लेते हैं, क्योंकि काफ़ी पुरानी हमने 2016 का मॉडल लिया था, तो हम इसकी दस लाख ले लेते हैं। दस लाख के अनुसार इसने नीचे प्रीमियम हमें दिखा दिया है। जैसे ही हम दस लाख डाल के साइड में कहीं भी क्लिक करते हैं तो इसमें नीचे प्रीमियम आ जाता है। सो ब्रेकअप पे करते हैं तो ये उसका यहाँ पे हमें ब्रेकअप दिखा देता है कि किस चीज़ के कितने रुपए ले रहा है। ओडी प्रीमियम कितना है, उस पर पचास परसेंट एन सी बी दे दी है इसने। यहाँ पर एन सी बी घटा के ग्यारह सौ बत्तीस रुपये प्रीमियम आया है। चौदह हज़ार चार सौ चौरानवे थर्ड पार्टी का बेसिक प्रीमियम है, बाकी बयालीस हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस रुपये उसकी सवारियों का प्रीमियम है। अब मान लीजिए यहाँ पे डिस्काउंट भी दे देते हैं, क्योंकि आजकल कंपटीशन का ज़माना है, डिस्काउंट आप डालते ही होंगे। तो यहाँ हम पचास तक डाल लेंगे तो पोर्टल पचास परसेंट डिस्काउंट पे डाउन कर देगा। लेकिन हम जैसे ही इसको पचास से ऊपर बढ़ाएंगे, साठ करेंगे या इक्यावन भी करेंगे, फिफ्टी वन भी करेंगे, तो ये इस तरीके का एक पॉपअप मैसेज देगा, you have applied for a higher discount, click here to know the process for approval of higher discount. तो ये जो ब्लू में क्लिक here लिखा है, अगर इस पर क्लिक करेंगे तो ये इसकी जो कंडीशन है वो उसके बारे में बताएगा, या फिर इसको आप क्लोज़ कर दीजिए अगर कंडीशन के बारे में जानकारी नहीं लेनी है तो। और जैसे ही इसको लास्ट में आप अगले पेज पे जाएंगे, टर्म एंड कंडीशन को ओके करेंगे, तो वहाँ पे ये हायर अप्रूवल के लिए आपसे हायर अथॉरिटी जो भी है आप ऑफिस के अंदर, जिस ऑफिस से आप जुड़े हुए हो, और वहाँ जो भी अप्रूवल देता है उनके पास चली जाएगी। तो अब इसमें आगे ये पेज खुल के आता है। इसके अंदर third party property damage limit है जो साढ़े सात लाख है, जिसको घटाकर छः हज़ार भी कर सकते हैं। इसमें कुछ पैसे कम हो जाते हैं जो आपको जनरली नहीं करना चाहिए ऐसा। इसको साढ़े सात लाख ही रखना है। Legal liability to to driver, cleaner, conductor, तो इसमें एक ड्राइवर और एक कंडक्टर अगर लेना है तो हम इसमें दो सेलेक्ट कर लेंगे। और अगर मान लीजिए हमारी आरसी के अंदर दे रखी है तीस सीट टोटल, तो हम यहाँ पर तीस डालेंगे। तो आरसी के अंदर जो लिखी आती है सीटिंग कैपेसिटी <coughs> वो टोटल लिखी आती है, जिसमें ड्राइवर और कंडक्टर सब शामिल होते हैं। या फिर उसमें लिखा आ रहा है तीस प्लस दो, तो तीस और दो एक्स्ट्रा हो जाते हैं। तो अगर उसमें केवल तीस ही लिखा हुआ है तो तीस का मतलब है कि वो गाड़ी जो है तीस सीट में ही पास है, जिसमें ड्राइवर और कंडक्टर इंक्लूड हो चुके हैं। तो हमने दो ऊपर ले लिए और तीस ही पास है, तो हम यहाँ पर passanger carrying capacity में अट्ठाईस ले लेंगे, तो उसमें अट्ठाईस पैसेंजर बैठेंगे और दो उसमें ड्राइवर और कंडक्टर हो जाएंगे, तो टोटल तीस हो गए वो।
और अगर उसमें दे रखा है तीस के लिए, तीस प्लस दो, आर सी के अंदर प्लस लगा के अलग दे रखा है तीस प्लस दो, तो आप इस तरीके से तीस तीस डाल सकते हैं। जैसे आप कोई भी ऑप्शन है उस पर जो डालना है डाल के साइड में क्लिक करते हैं तो ये एक बार घूमता है और प्रीमियम का कैलकुलेशन करने के लिए। अब है नॉन फेयर पेयरिंग पैसेंजर, कोई बिना किराए वाला भी अगर कोई पैसेंजर के लिए उसमें बीमा कवर लेना है तो इससे अगला ऑप्शन है, इसमें हम डाल सकते हैं। जनरली अगर पैसेंजर कैरिंग व्हीकल है तो उसमें सब फेयर पेइंग ही होंगे, किराया देने वाले ही होंगे, तो इसमें ऐसा कोई सेलेक्ट नहीं करेंगे। टोइंग चार्जेज हैं, इसको बढ़ाकर बीस हज़ार तक ले सकते हैं टोइंग को, जिसका एक्स्ट्रा प्रीमियम लगता है साढ़े सात परसेंट चार्जेज लगता है उसका, जो बेसिक प्रीमियम है उसका साढ़े सात परसेंट। तो ये हम ले सकते हैं। पी ए फॉर ड्राइवर कंडक्टर हमने ऊपर दो सेलेक्ट कर ही लिए हैं, तो यहाँ डालने की ज़रूरत नहीं है। अगर यहाँ डालते हैं तो उसके बाद में ये सम इंश्योर्ड पर पर्सन तो यहाँ से अलग से लेना पड़ता है। उसके बाद है ओनर ड्राइवर PA कवर, अगर गाड़ी का मालिक भी उस बस में सफ़र करता है या गाड़ी खुद वो मालिक खुद चलाता है बस को, तो हम उसको मालिक का PA कवर भी सी पी ए दे सकते हैं, जो पंद्रह लाख का होता है। जनरली टू व्हीलर में भी, प्राइवेट कार में भी, बस में, गुड्स कैरिंग ट्रक में, सब में ये आजकल पंद्रह लाख का <clears throat> ये रहता है, तो ये आप दे सकते हैं। हायर इंडेमनिटी है जो जनरली देते नहीं है तो और ना ही कोई लेता है, तो इसके बारे में जानकारी अभी नहीं देंगे। अगर किसी को जानकारी की ज़रूरत हो तो मेरे कमेंट्स बॉक्स में लिख देना, बता देंगे। बायोफ्यूल किट है जो आजकल बायोफ्यूल से चल रही है, तो अगर वो बायोफ्यूल से चल रही है तो इस पर क्लिक कर सकते हैं। I M T twenty three है जो जनरली सभी लेते हैं, <clears throat> तो ये आप I M T twenty three दे सकते हैं इसमें। I M T twenty three से होता क्या है कि एक I M T twenty one policy के अंदर कवर होता है एक, उसके अंदर क्या होता है कि I M T twenty three के अंदर, ट्वेंटी वन के अंदर कुछ आगे के पार्ट्स होते हैं कॉमर्शियल व्हीकल में, जैसे बोनट है, बम्पर है और हेडलाइट है और टायर ट्यूब्स और बम्पर के साइड पार्ट्स, तो ये जो चीज़ और उनका जो पेंटिंग है वो चीज़ें क्या है कि कॉमर्शियल व्हीकल की बेसिक पॉलिसी में कवर नहीं होती है, उसके लिए I M T twenty one लगा हुआ रहता है। उस I M T twenty one को हटाने के लिए हम I M T twenty three cover लेते हैं, इसका पंद्रह परसेंट एक्स्ट्रा चार्ज होता है। तो इसको I M T twenty three लेने से वो I M T twenty one उसमें पॉलिसी में से कवर हट जाता है और वो हटते ही गाड़ी का जो हमारे आगे के जो मैंने अभी पार्ट्स बताए थे आपको, बोनट, टायर ट्यूब, बम्पर, ये इस तरीके के पार्ट्स हैं और उनकी पेंटिंग, ये सब कवर हो जाते हैं इसमें। तो आप ये I M P twenty three ले सकते हैं ताकि क्लेम के वक्त इन चीज़ों के पैसे मिल जाए। और यहाँ से इस तरीके से इसका <clears throat> ब्रेकअप आपको देख सकते हैं, ब्रेकअप मिल जाएगा। सवारियों का आ गया है और ड्राइवर्स के लिए लिए हैं इन्होंने और इसमें पैसेंजर के आ गए हैं। तो <clears throat> इस तरीके से अगर आपको प्रीमियम निकाल के किसी को बताना है तो आप सिर्फ यहाँ तक जाके और इसका स्क्रीनशॉट लेके कस्टमर को आप भेज सकते हैं कि भाई हमारा इस तरीके से ये पैसा आएगा। अगर वो संतुष्ट होता है तो हम इससे आगे प्रोसीड पे क्लिक करेंगे और आगे बढ़ेंगे। अब प्रोसीड के बाद जो भी आपके पास ये खुल के आया है नेक्स्ट पेज, ये सब पॉलिसियों के अंदर आपने जो इससे पहले टू व्हीलर में का हमारा जो भी टू व्हीलर या प्राइवेट कार का इससे पहले जो मेरा वीडियो था उसमें देखा होगा, उसी अनुसार अगर नहीं देखा है तो आप उसको दोबारा देख लेना और इस वीडियो में नीचे उसका मैं लिंक भी डाल दूँगा। तो ये सब चीज़ें सेम उसी तरीके से भरनी है। ये आरसी में आपको फुल नेम, एड्रेस ये सब दिया हुआ होता है। मोबाइल नंबर आप कस्टमर से ले सकते हैं, उसका latest mobile number, mail ID customer से लेनी है। Engine number, chassis number, vehicle colour, body, ये सब आपको आरसी के अंदर मिल जाएंगी। आरसी के अंदर क्लोज, ओपन, सीडान, सैलून, ये सब उसके अंदर लिखी हुई आती हैं, उसके अनुसार डाल सकते हैं आप। और नहीं पता तो बस क्लोज होती है, आप क्लोज बॉडी उसमें ले लीजिएगा। प्रीवियस इंश्योरर, ये आप पिछली बीमा की कॉपी उनसे लेंगे कस्टमर से, उसकी उसमें लिखा लिखा हुआ होगा कि किस कंपनी की बीमा है और उसके पॉलिसी नंबर जो है वो यहाँ पर लिखने हैं आपको। और अगर फाइनेंस है तो ये सेल्फ ओन में हाइपोथिकेशन करना है और यहाँ पर आपको उसका जो भी फाइनेंसर है उसका फाइनेंसर का नाम डालना है। और अगर फाइनेंस नहीं है उस गाड़ी पे तो सेल्फ ओन रखना है। परमिट टाइप आप कस्टमर से पता कीजिए कि उसका जो व्हीकल है उस पे को कहाँ चलने के लिए परमिट उन्होंने करा रखा है, नेशनल है, लोकल है, स्टेट है, उस अनुसार आप इसमें क्लिक करके नॉमिनी डिटेल अगर आपने वहाँ पे सीपीए पे अगर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ ये माँगता, आपने सीपीए हटा दिया था इसलिए नहीं मांगेगा और प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। उसके बाद वही प्रोसीजर है, उस आप वेरीफाई करें सारी डिटेल को इससे अगले पेज पर, और अगर सारी चीज़ें सही है तो चेक बॉक्स पे क्लिक करें और पेमेंट के ऑप्शन पे जाएं। और अगर आपने हायर डिस्काउंट लिया था पचास से ज़्यादा तो वहाँ आपको पेमेंट का ऑप्शन नहीं देगा, वहाँ आपको हायर डिस्काउंट के लिए एक नीचे नीले में लिखा हुआ मिलेगा, आप उस पर क्लिक करेंगे तो वो सीधा आपके जो भी संबंधित ऑफिस है आपका, जहाँ से आप जुड़े हुए हैं, उस ऑफिस में जो भी अथॉरिटी है उनके पास चला जाएगा और वहाँ से आप उसको अप्रूवल करा करा लें। जैसे ही अप्रूवल करा लेंगे, आप प्रीमियम रजिस्टर खोलेंगे, प्रीमियम रजिस्टर में डेट से सर्च करेंगे, वहाँ आपको पे नाउ का ऑप्शन मिल जाएगा, वहाँ से आप पेमेंट कर देंगे। आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा और अगला कोई वीडियो जो आपको ज़्यादा अर्जेंट ज़रूरी हो तो वो बता दीजिएगा, मैं आपको जैसा कोशिश करूँगा उपलब्ध कराने की। और अगर वैसे तो मेरा वीडियो धीरे धीरे सारे जो भी मैंने कहा ही था कि मैं सारे उपलब्ध कराऊँगा, जितनी भी पॉलिसियाँ UB PORTAL पे हैं सभी की वीडियो आपको उपलब्ध करा दी जाएंगी। और अगर आपके घर के अंदर कोई छोटा बच्चा है जो क्रिएटिव है, थोड़ा कुछ बनाने में ड्राइंग वगैरह डीआईवाई टाइप, तो उसके लिए एक ये डीआईवाई पर एक चैनल है Vanshika art and craft के नाम से, तो यूट्यूब पर जाइए, वहाँ सर्च कीजिए और इस तरीके का लोगो आपको दिखेगा वहाँ पर। इसमें इसको सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए। बहुत ही शानदार बढ़िया वीडियोज़ हैं, काफ़ी सब्सक्राइबर हैं, काफ़ी अच्छे अच्छे वीडियोज़ हैं जो आपको उपलब्ध मिलेंगे इसमें, जो आपके बच्चे बच्चियों को आप दिखा सकते हैं। तो आज का हमारा मेन वीडियो था UB PORTAL par passanger carring vehicle की इंश्योरेंस कैसे बनाएं। अगर आपको वीडियो पसंद आया और आपके काम आया तो प्लीज़ अपने दोस्तों को शेयर कीजिए ताकि उनके भी काम आए, और लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो अब मैं आपसे अनुमति लेना चाहूँगा। Thank you, धन्यवाद।